Friends, welcome to Hari Technical. दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि MOV का वैल्यू कैसे जाने और दोस्तों ये जो लगा रहता है सर्किट में तो इसको वैल्यू कैसे पहचाने कि नाइन वाट में कौन सा लगा है और पंद्रह वाट में कौन सा लगा है। और दोस्तों इसको चेक करने का तरीका मैं बताऊंगा कि किस तरह से इसको Multimeter से चेक कर, किया जाता है। तो video पर बने रहें, लास्ट तक देखिए, जानिए समझिए सीखिए। तो चलिए दोस्तों video को स्टार्ट करते हैं।
Dosto MOV को पहले टेस्ट करेंगे Multimeter से। तो Multimeter को दोस्तों ये देखिए बीप का साउंड पर इस तरह से लगा लीजिएगा और इसको MOV को दोनों लेग पर इस दोनों प्रोब को इस तरह से लगाइएगा। अगर ये कोई वैल्यू शो करे या कोई ए, ए, कोई ए, बीप का साउंड है तो समझिए ख़राब। ये देखिए इस तरह से लगाया और ये देखिए कोई वैल्यू शो नहीं कर रहा। फिर इसको पलट के लगाएंगे, इसको इधर लगाएंगे, इसको इधर लगाएंगे और देख सकते हैं दोस्तों कोई वैल्यू शो नहीं किया, कोई बीप का साउंड नहीं दिया, तो इसका मतलब ये MOV okay है। तो इस तरह से इस MOV को आप चेक कर सकते हैं Multimeter से। और दोस्तों इसका जो वैल्यू है इसको आप देखिए इस सर्किट में जो लगा रहता है इसका आपको मैं बता दूं, ये इसका वैल्यू पहचानने का तरीका मैं बताऊंगा आपको कि इस पर जो लिखा रहेगा, अगर आप इस पर लिखा देख सकते हैं, इस पर लिखा रहेगा ज़्यादातर नाइन वाट और नाइन वाट सेवन वाट में आपको मिलेगा। इसमें जो वैल्यू लिखा रहता है वो रहता है दोस्तों zero seven D five double one K ये रहता है। इतना अगर इस, इस, इस टाइप में ये वैल्यू इस पर लिखा रहता है तो इसका दोस्तों कैपेसिटी है 320 वोल्ट सहने का एसी। ठीक है दोस्तों, इससे अगर ज़्यादा आएगा तो ये ख़राब हो जाएगा। तो जब ख़राब हो जाएगा तो आप Multimeter से चेक कर सकते हैं। तो इस तरह से आप इस MOV को चेक कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अगर 15 वाट 20 वाट में देखेंगे, बड़ा वाला जैसे इस साइज का है 15 वाट 20 वाट में लगा रहता है, इसका दोस्तों वैल्यू होगा आपका, इस पर लिखा रहेगा दोस्तों वन जीरो डी और फाइव सिक्स वन। ये दोस्तों 350 वोल्ट सह सकता है, जिससे ये ज़्यादा हेवी है। ठीक है दोस्तों, तो जैसे जैसे सर्किट का साइज बढ़ेगा उस तरह से ये कैपेसिटी, इसका जो MOV का कैपेसिटी ज़्यादा करके लगाया जाता है। कंपनी जो ज़्यादातर लगा के देती है नाइन वाट में वो फाइव डबल वन के, दोस्तों ये तीन सौ बीस, तीन सौ बीस वोल्ट सह सकता है। तो दोस्तों इस MOV के बारे में आप जान चुके हैं। अगर आपका कोई भी MOV अगर ख़राब होता है तो Multimeter से पहले चेक कीजिए और इसको कौन सा सर्किट में आपको कौन सा वैल्यू का लगाना है वो कैसे पहचानेगा वो मैं आपको बताया हूँ। इसका नंबर देख के इस तरह से देख के आप अपना सर्किट में MOV लगा सकते हैं। तो दोस्तों video पसंद आए तो video को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और दोस्तों बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिए। Thank you for watching Hari Technical. Thanks.